मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Learn Investment. आज की इस Video में हम बात करेंगे एक ऐसी इंडस्ट्री के बारे में, एक ऐसे कंपनी के बारे में जिसके बारे में हम बहुत ही अर्ली डिसीजन लेने वाले हैं। क्या हमारी एक रिकमेंडेशन रहेगी, क्या हमारी एक एनालिसिस रहेगी इस स्टॉक से रिलेटेड। आइए फटाफट चलते हैं screener वेबसाइट पे और जानने की कोशिश करते हैं कंपनी के बारे में और उसके फाइनेंशियल्स। तो आज हम बात करेंगे axita cotton के बारे में, ठीक है। तो ये कॉटन की कंपनी है, बिजनेस है जो मैन्युफैक्चरिंग करती है, प्रोसेसिंग करती है, फिनिशिंग करती है और उसको एक सेल करती है, ठीक है। Cotton bales and cotton seeds को पूरी तरह से कॉटन को मैन्युफैक्चरिंग करना, उसका पूरे प्रोसेसिंग करना, यानी कि उसमें बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, ठीक है। इसकी बहुत सारी फिनिशिंग एक, एक पूरी एक चैन होती है जिसको कंपनी पूरी तरह से एग्जीक्यूट करती है। कंपनी जो अभी है, अभी कुछ आप जून जुलाई में ही आईपीओ इसका आया था और बहुत ही अच्छे लेवल पे यहाँ पे ट्रेड करता हूँ, आपको देखने को मिल जाएगा। एक हज़ार करोड़ प्लस की यहाँ पे कंपनी है, ठीक है। यहाँ पे कंपनी कहीं ना कहीं एक मिड कैप कंपनी आती है और कंपनी का करंट प्राइस करेंगे तो फिफ्टी सिक्स रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। स्टॉक की बात करेंगे तो दो रुपये का स्टॉक का प्राइस है, बासठ रुपये इसका पीई देखने को मिलता है। देखिए पीई थोड़ा सा हाई है, ठीक है। और अगर आरओई की बात करेंगे तो पचास परसेंट का यहाँ पे आरओई है, बहुत ही अच्छा यहाँ पे आरओई देखने को मिलता है। कई बार क्या होता है कि कंपनियां जो है जब लिस्ट होती हैं तो बहुत अच्छे से ऊपर भागती है, बट कई टाइम पे जो कंपनियां होती हैं जब वो लिस्ट होती है आईपीओ पे, आईपीओ से जब वो लिस्ट होती है तो वो बहुत तेज़ी से नीचे आते देखने को मिलती है, जैसे कि पेटीएम आपको देख पता होगा। तो उसी तरीके से एक ऐसा स्टॉक है जो कि एक मुझे लगता है कि हिडन जेम है, बहुत अच्छे लेवल पर अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और बहुत ही अच्छे यहाँ पे मार्केट में इसकी वॉल्यूम्स भी देखने को मिलती है, ठीक है। कुछ क्वार्टरली रिजल्ट जान लेते हैं, ठीक है। तो देखिए अब दो हज़ार अट्ठारह की अगर हम बात करेंगे पूरे ईयर की तो एक सौ तेईस करोड़ की सेल्स थी, बट लेकिन आज के टाइम की बात करेंगे तो सेवन वन थ्री यानी कि पिछले बारह महीने में सात सौ तेरह करोड़ की यहाँ पे सेल्स हुई है। उससे पिछले दो हज़ार बाईस की बात करेंगे तो आठ सौ तेईस करोड़ की यहाँ पे पूरी पूरी सेल्स हुई है। देखिए कितना मार्जिन निकलता है, तीन परसेंट का मार्जिन निकल के कंपनी के हाथ में बचता है अट्ठारह करोड़ का नेट प्रॉफिट। तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है ये बहुत अच्छा फिगर है। देखिए अब देखिए दो हज़ार अट्ठारह में कंपनी के पास कोई अच्छा प्रॉफिट नहीं था। जब कंपनी आईपीओ में लिस्ट होती है तो थोड़ा पैसा उसके हाथ में आता है जिससे कि नई इन्वेंट्री बना पाती है, नई मैन्युफैक्चरिंग, क्योंकि देखिए मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के लिए जो आप कह सकते हो जो मार्केट के लिए पैसा होता है ना, जो पैसा लग चाहिए होता है, कैपिटल काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट होता है इसमें। तो कैपिटल इन्वेस्ट करने के लिए कंपनी ने आईपीओ लॉन्च की, जिससे कंपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाई और अपनी जो सेल्स यहाँ पे बनाई है। तो कंपनी ने पूरी प्लानिंग के साथ मार्केट में उतरी है। ऐसा नहीं है कि ठीक है नाम चल रहा है तो आईपीओ निकाल दो और पैसा बना लो, बट कंपनी ने यहाँ पे पूरी स्ट्रेटेजी के साथ आई मार्केट के अंदर और अच्छा खासा यहाँ पे नेट प्रॉफिट आपको देखने को मिलता है। ईयर ऑन ईयर बेसिस जो प्रॉफिट है कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ है, ठीक है। अभी हम ये देखेंगे कि मार्केट कितना बड़ा है, जिससे कि मार्केट कितना ही ग्रैब कर सकती है, किस लेवल पे ओवरऑल इसकी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है।
यहाँ बात करेंगे रिजर्व की, तो देखिए रिजर्व जो निकल के आता है बाईस करोड़ का रिजर्व है, जिसमें बोरिंग जो है छः करोड़ की, यानी कि कंपनी का कर्जा बिल्कुल नहीं है। पहले कर्जा जरूर था दो हज़ार अठारह में सत्रह करोड़ का, अभी वो कर्जा बिल्कुल ही जीरो हो चुका है, क्योंकि प्रॉफिट अच्छा जनरेट हो रहा है। प्रॉफिट जब अच्छा जनरेट होता है तो कंपनी पहले अपना कर्जा जीरो करती है, क्योंकि कर्जा एक बार खत्म हो जाएगा तो उसका जो इंटरेस्ट रेट है वो कहीं ना कहीं जीरो हो जाएगा और जो प्रॉफिट बनेगा पूरा बुक में निकल के आएगा और उस प्रॉफिट से कंपनी नई नई इन्वेंट्रीज या नई नई बंदों को हायर करके अपनी जो सेल्स है उसको बढ़ा सकती है। हाल में कंपनी के पास दस करोड़ के फिक्स एसेट्स हैं, बट लेकिन कंपनी के पास कोई एज पर इन्वेस्टमेंट नहीं हो रखी किसी और स्टॉक में, किसी और कंपनी में, क्योंकि कंपनी अभी अभी ही एक इस्टेब्लिश हुई है इस इंडस्ट्री में, तो अभी इसमें अभी आपको कोई इन्वेस्टमेंट देखने को नहीं मिलती है। बात करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न की, जो कि हमेशा से मेरे को बहुत अच्छे लगे। देखिए दो हज़ार उन्नीस के मार्च क्वार्टर में कंपनी की एफ आई की होल्डिंग्स कुछ भी नहीं थी, बट दो हज़ार बाईस में आप देखें क्या ज़बरदस्त जंप यहाँ पे देखेगा। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे दो से तीन परसेंट तक का एफ आई ने होल्डिंग्स यहाँ पे हमेशा ही डाली है। बात करेंगे देखिए पब्लिक इन्वेस्टर्स की होल्डिंग जरूर कम हुई है, क्योंकि पब्लिक इन्वेस्टर्स को यहाँ पे पोटेंशियल नहीं दिखा, बट लेकिन मेरे को जब से स्टॉक लिस्ट हुआ है तब से लेके आज तक ही इसने हमेशा ही अच्छा प्रॉफिट हमें बना के दिया है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करेंगे, प्रमोटर्स की होल्डिंग ठीक है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ी डाइल्यूट इसलिए हुई है क्योंकि अगर सारा पैसा प्रमोटर्स के पास सारी होल्डिंग्स होगी तो वो कहीं ना कहीं डाइल्यूट नहीं कर पाएंगे, डाइल्यूट नहीं करेंगे तो इन्वेस्टर से पैसा नहीं उठा पाएंगे, और जब इन्वेस्टर से पैसा नहीं उठाएंगे तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं खोल पाएंगे, क्योंकि ऐसी जो कंपनीज होती है उनको मैन्युफैक्चरिंग के लिए बड़े बड़े प्लांट्स बनाने पड़ते हैं, यानी कि बहुत करोड़ों का पैसा चाहिए होता है। इस वजह से कहीं ना कहीं प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है मेरे को आने वाले टाइम पे और ज़्यादा कम देखने को मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पे डी I की होल्डिंग्स भी बढ़ सकती है। अभी फॉरेनर्स इन्वेस्टर्स की होल्डिंग बढ़ रही है। अगर हम फॉरेन इन्वेस्टर्स में क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ पे नेक्सपैक्ट एक लिमिटेड कंपनी है, EG dynamic fund limited company जो फॉरेन की कंपनीज है उनका पैसा यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, अब हम चलते हैं ट्रेडिंग व्यू पे और जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पे थोड़े से चार्ट्स एंड पैटर्न्स कि क्या इसमें स्टॉक का प्राइस बनता है और क्या हमारे इसमें एनालिसिस आने वाले टाइम पे रहने वाली है। देखिए यहाँ पे अगर हॉरिजॉन्टल लाइन लेके लो समझ लेते हैं, जब मार्केट में लिस्ट हुआ था तब क्या प्राइस था, सत्रह रुपये के आसपास लिस्ट हुआ था। कोई ऐसा डाउन ट्रेंड नहीं आया इसके अंदर कि एक मार्केट पूरा नीचे से नीचे चला गया। जिस प्राइस पर ट्रेड हुआ तीसरे दिन से, लेकिन मार्केट लगातार एक कुछ हफ्ते भर में ही मेरे हिसाब से यहाँ पे प्राइस जो है डबल हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे मतलब स्टॉक के अंदर पोटेंशियल था जिसके देखते हुए जो लगातार इसमें बाइंग बनी और बहुत अच्छे तरीके से मार्केट में ट्रेड करते हुए स्टॉक का प्राइस बहुत अच्छी तरह से ऊपर चला गया। ठीक है, यहाँ बात करेंगे आज के टाइम पे। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे थोड़े थोड़े टाइम पे कंसोलिडेशन फेस आया, ये फेस देखेंगे कंसोलिडेशन फेस था। ठीक है, अगर मैं आपके लिए ड्रॉ करूँ कंसोलिडेशन फेस तो यहाँ पे आपको दिखेगा ठीक है, तो अगर आप देखेंगे ये जो फेज़ था, ये वाला फेज़ देखिए, ये कंसोलिडेशन था, मार्केट में कंसोलिडेशन हुआ, जब इसको ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे रीटेस्ट किया और अच्छा खासा रेल दिया। फिर एक फेस आया ये वाला, जो मार्केट ने यहाँ पे कंसोलिडेशन यहाँ पे क्रिएट करा मार्केट के अंदर, इस लेवल पे बना रहा। जब यहाँ पे एक वॉल्यूम आप देखेंगे कितनी एक कंसोलिडेशन हो गई है, बढ़ी नहीं है, कोई जंप नहीं आया। यहाँ पे देखिए अच्छी खासी ब्रेकआउट हुआ और क्या एक लेवल यहाँ पे रिटेस्ट हुआ, उसके बाद दोबारा यहाँ पे एक रिटेस्ट होकर मार्केट ने एक अच्छा खासा जंप दिया। उसके बाद बात करेंगे ये एक लेवल है कंसोलिडेशन का जो मेरे को देखने को मिलता है, ये एक लेवल है कंसोलिडेशन का। तो यहाँ पे मार्केट जो कंसोलिडेटेड हो तो आपको देखिएगा थोड़ा नीचे आया, मार्केट में प्रेशर क्रिएट हुआ, क्योंकि देखिए इतनी जो बाइंग हुई है कहीं ना कहीं सेलिंग भी होगा, तो सेलिंग प्रेशर आया, बट लेकिन यहाँ पे जो डिमांड थी मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा स्टॉक की थी, जिस वजह से मार्केट ऊपर द्वारा चला गया और इस एक जो सप्लाई और जोन में मार्केट फंस चुका है। ठीक है, बात करेंगे इस जोन के बारे में थोड़ा सा अभी हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, अगर मैं आपको एक ट्रेंड लाइन लेता हूँ, यहाँ से हम ट्रेंड लाइन ले लेते हैं और यहाँ से अगर हम देखेंगे, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा और नीचे कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा हम इंक्रीज़ करते हैं। ठीक है, अब हम फोकस करेंगे ये पर्टिकुलर इस चीज़ को। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट के अंदर जो ये ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे आते ही एक बाइंग की वॉल्यूम बनती है, यानी कि एक डिमांड क्रिएट होती है मार्केट के अंदर स्टॉक के रिगार्डिंग। यहाँ पे डिमांड क्रिएट हुई, अच्छे खासी जंप गई, दोबारा इस पर फिर डिमांड क्रिएट हुई, फिर दोबारा ऊपर चला गया। यहाँ पे आती फिर डिमांड इतनी अच्छी, एक दिन के अंदर आप देखेंगे क्या डिमांड क्रिएट हुई है, मार्केट ने दोबारा बाउंस बैक मारा ऊपर की तरफ। अभी भी मार्केट क्या हो सकता है, रिटेस्ट मार सकता है इस लेवल को। इसको देखिए ये मार्केट जो है एक आप कह सकते हो एक हायर लो बना रहा है, एक एक हाई लो बनाता है, फिर ऊपर चला जाता है, फिर एक और अपर हाई बनाता है, फिर एक लो बनाता है, हायर लो, एक हायर हाई। तो हायर लो हायर हाई की तरफ से मार्केट बढ़ता जा रहा है। क्या इसमें हमारी स्ट्रेटेजी रहेगी? देखिए अगर मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ले लूँ तो क्या इस लेवल पे ब्रेकआउट रहेगा? अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो आप देखेंगे ये जो प्राइस है, ये जो प्राइस है 57.55 रुपीज़ पे आके अच्छा खासा यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे मार्केट पर रेजिस्टेंस खा चुका एक बार, दो बार और तीसरा आज का दिन। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है देखिए मार्केट यहाँ पे रुक गया है, ठीक है, यहाँ पे बहुत तेज़ी से रुक रहा है। अगर मार्केट यहाँ बहुत तेज़ी से नीचे आ जाता तो हम इसको एक रेजिस्टेंस लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग मांगते, पर ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं दिख रहा है। मुझे लगता है ये तीन से चार दिन में बहुत अच्छे से टूट सकता है, क्योंकि मार्केट अभी सिर्फ यहीं पर रुका हुआ है। यहाँ से अगर बहुत तेज़ी से नीचे आता, जैसे कि यहाँ पे तेज़ी से आया, तो हम मान सकते थे कि अभी बाई करना थोड़ा सा एक अवॉइड कर सकते हैं, बट लेकिन मार्केट यहीं पर रुका हुआ है। तो यहाँ पे एक पैटर्न बनता है जिसका नाम हम कप विद हैंडल कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ से बनता है, आप देखिए एक शानदार कप बना। अब मार्केट क्या कर सकता है, दोबारा यहाँ पे नीचे आएगा और यहाँ पे रिटेस्ट करेगा, एक ऐसे राउंड बनाएगा, तो यहाँ पे बनेगा कप विद हैंडल पैटर्न पे। और अगर हम यहाँ पे जाएँ, एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लूँ, तो क्या प्राइस रहेगा बाय का? तो मेरे हिसाब से मेरी मेरी जो एक एडवाइस रह सकती है या फिर मेरी जो एनालिसिस रह सकती है वो रहती है फिफ्टी टू रुपीज़ फिफ्टीन पैसा, पंद्रह पैसा, यानी कि फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास, यानी कि फिफ्टी टू और फिफ्टी वन रुपीज़ के आसपास आप इसको बाय कर सकते हो इस प्राइस पे। या अगर इससे ऊपर भी अगर यहाँ पे भी कहीं मिलता है, यानी कि ऑलमोस्ट फिफ्टी थ्री रुपीज़ के आसपास अगर आपको मिलता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं।
और क्या हमारे इसमें टारगेट रहेंगे। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ प्राइस रेंज को लूँ, अगर हम यहाँ से बॉटम से टॉप लगाएं और हम इसको ऊपर यहाँ पे ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे जो प्राइस निकल के आएगा वो निकलेगा सेवेंटी फोर पॉइंट फिफ्टी पैसा का, ठीक है। तो सेवेंटी फोर रुपीज़ का यहाँ पे हमारा जो है टारगेट रह सकता है। अगर आप करंट प्राइस से बाय करते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आप इस इधर से बाय करते हैं, तो अगर मैं यहाँ से लेके जाऊँ तो यहाँ से निकल के आता है थर्टी फाइव रुपीज़ का, थर्टी फाइव परसेंट का गेन, जो कि बहुत ही इंस्टेंट हो सकता है क्योंकि डे की कैंडल है, मंथ की नहीं है। तो जितना दिन यहाँ पे कंसोलिडेट रहा है उतना ही दिन के आसपास इसमें स्टॉक का प्राइस, इतना ही इसको टाइम लग सकता है। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ डेट को, तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे कितना टाइम इसने लगाया मार्केट ने, तो ऑलमोस्ट फिफ्टी एट डेज यानी कि साठ दिन लगाए हैं, यानी कि दो महीना लगाए, तो दो महीने के अंदर ये टारगेट हमारा अचीव हो सकता है। और दो महीने में अगर थर्टी फाइव परसेंट अगर आपके घर में आता है तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा, कोई भी आपको इतना अच्छा रिटर्न नहीं दे पाएगा ऐसी वोलेटाइल मार्केट के अंदर, ठीक है। अगर आप देखिए इस प्राइस पे बाय करते हैं, जिस प्राइस पे मैंने आपको बोला फिफ्टी थ्री रुपीज़ पे अगर आप बात करते हैं, बाय करते हैं सॉरी फिफ्टी थ्री रुपीज़ पे, तो फिफ्टी थ्री रुपीज़ का अगर आप मैं यहाँ पे लगा के चलूँ, इस प्राइस से अगर आप कर लेंगे बाय, तो यहाँ तक हमारा परसेंट निकल गया थर्टी एट परसेंट में। देखिए थ्री परसेंट के चक्कर में हम एक रिस्क नहीं लेंगे, हो सकता है मार्केट यहाँ से बाउंस बैक मार के ऊपर चला जाए, बट लेकिन अगर आपको बाय करना है तो आप इस लेवल को एक कंसिडरेशन में ले सकते हैं। देखिए एनालिसिस आपको खुद से करनी पड़ेगी, मैंने एनालिसिस जो करी है मैंने अपने हिसाब से करी है। अगर आप, मैंने अपना रिस्क लिया है, मैंने अपना एक रिस्क फैक्टर से इस स्टॉक को बाय कर रहा हूँ, आपके रिस्क अलग हो सकता है, मेरे रिस्क अलग हो सकता है। अगर आपको ऐसी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कि वो भी एक फाइनेंशियली हर स्टॉक को कैसे डिस्कस करना है, कैसे एनालिसिस करना है वो सीख सकें। और अगर आपको किसी स्टॉक के बारे में और नॉलेज चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर स्पेसिफिक वीडियो आपके लिए बना दूंगा। Thank you, bye bye.